नमस्कार दोस्तों जल्द ही इंडियन मार्केट में थार 5 डोर लॉंच होने वाली है और इसकी डेट है 5 रगस तो अब से 10 दिन बाद में थार 5 डोर इंडिये में लॉंच हो जाएगी तो हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे जो करें थार 3 डोर है उसमें और जो थार 5 डोर है उसमें क्या-क्या चेंजिस मिलने वाले हैं मतबल थार 3 डोर को कितना अपग्रेड किया गया थार 5 डोर के अंदर दोस्तों मेरा नाव पंकच और यह दि आप चैनल पहली व आपको मिलने वाले बट उससे पहले में इस गाड़ी का नाम होता हुँ हम इसको थार 5 डोर ना बोलके थार रोक्स बहने वाले क्योंकि कंपनी ने इसको नाम दिया थार रोक्स यह नाम मेरे को इतना अच्छा लगा नहीं बट यह इसकी जगर अर्माड़ा नाम होता थार जो पहले बहुत सारे सर्कुलिशन आ रहे थे कि इसका नाम थार अर्माड़ा होने वाला है पर ऐसा कुछ हुआ नहीं कि वो नाम होता तो ज्यादा बेटर होता अब इसके जो 5 पॉइंट है उसमें से ज़र्दी मैं 5 पॉइंट के बात हूँ तो वह है इसकी लेंद जैसे क जैसे मैं नहीं वीडियो देखे या फिर मैं इसके जो टेजर देखे उससे मुझे पता चलता है कि या आप पी दिधान से देखोगी तो आपको भी देखेगा कि इसमें जो बूट इसपेस सब मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा मिलने वाला है जितना थार ख्रीड़ बूट इसपेस था उतने ही मिलने वाला बट उसकी लेंद बढ़ गी बननी थी क्योंगी इसको थोड़ा बड़ा कि अख्षा दर्वाजे जोड़ें जिससे इसकी लेंद बड़ी होनी थी बट मज़ेदार बात ही है कि लोग इसको रेंगलर से कंपेर कर रहे थे जब तक इ प्रवासारी है नहीं मेरे साब से रेंगलर से से किन बड़ा चेंज है इसकी हैडलेंप और फोग लेंब में परहने में जो थ्री डॉर थार आ रही है उसके हैडलेंप और जो फोग लेंप मिलता था अब आपको थार फाइब डॉर में फूल एलीडी सेक्टर मिलने वाला ह जो कि बहुत ही बड़ी आब आप गाड़ी को आपको डिलिव लेता ही क्रोल बाग जिसे मार्केट में लेकर जाने की जूरूत नहीं पड़ेगी आपको ओलेडी जो हेडलेंप है वो वाइट पी दे रहें जो कि एक बहुत ही बड़ी आब इदेम इसके तीसरे पॉइंट क लिए इस्तेमाल करने वाले हो साथ में आपको ऐसे ट्रेंड में इसको इसको इसके जो सीटे वह बहुत ज्यादा गंदी होने वाली है क्योंकि जो अक्स्वियू 700 थी वह लक्जरी सेग्मेंट में आ रहे थी उसमें यह सीटे चल भी सकती थी बट वहां की सीटे भी सब्सक्राइब कुछ और चेंज की बात करें तो बड़ा चेंज इंटेरियू में बिलेगा आपको इसके इंफोमेंट सिस्टम में इंफोमेंट सिस्टम पहले वाले से बड़ा है और अब 11 इंच के आसपास आपको देखने मिलेगा जो कि फुली एंडर और और एपल इंस्ट्रूमेंट क्लेस्टर जो इसकी तोफ हैंड मोडल आएगा उसके अंदर आपको फुली डीजिटल देखने मिलेगा पट जो नीचे वाले मोडल है उसमें जो अभी चल रही है करंट में उसका सेम टूसेम आपको रिप्लेस वाद देखेगा इसके अंदर आपको और उसके अलावा एक पेनरोमिक संडूप जो कि आप एक SUV जो ओफ रोड के लिए होने वाली है और जो इसका डिजार भी ताड़ा बोक्सी टाइप है उसके अंदर आपको यह संडूप आएगी तो मज़े ही मज़े होंगे और ही इसका जो लुक है उसको भी काफी इन्हें अब इसके अंदर आने वाला इंजिन और गेरबोक्स इसके पहले गेरबोक्स की बात है उसका जो 4x4 और 4x2 दोनों आपसर में एक साथ मिलने वाली है मतबल कि जब लूँच होगी तब 4x2 भी इसमें आएगा और 4x4 भी आएगा जो पिसली था 3 डोरती उसका जो 4x4 था वो तो बहुत पहले लूँच हो था और 4x2 उसकी साल से डेट साल बाद में लूँच किया था तो इस बार यह दोनों साथ में दे रहे हैं जो बहुती व एक और बढ़िया उसन है कि जो 4x2 है उसके अंदर आपको 1.5 लिटर का डीजिल इंजन भी मिल जाएगा जो कि बहुती बढ़िया और यह एक अच्छी बात है जो महिंद्राइन किया क्योंकि आपके पास एक अक्स्टा उप्शन हैगा आपका जो बजेट है वो भी आपको वीडियो के साथ तब तक आप अपना धानी धनेवाद